देवर्षि नारद जी हरि नाम संकीर्तन करते हुए जा रहे हैं। सरस्वती नदी के तट पर पहुंचे। बड़े ध्यान से सुनना। सरस्वती नदी के तट पर व्यास जी बैठे हुए हैं। व्यास जी का चित्त बहुत खिन्न है, बड़े उदास हैं। नारद जी ने कहा, व्यास जी आप उदास क्यों हैं? व्यास जी ने कहा, नारद जी मैंने 4 वेद लिखे, 6 शास्त्र लिखे, 108 उपनिषद लिखे और 17 पुराण लिखे, किंतु अभी अभी हमें विश्रांति नहीं मिली, अभी भी मुझे आनंद की अनुभूति नहीं हुई, सच्चा सुख नहीं मिला। नारद जी ने कहा, आपने गोविंद का चरित्र नहीं लिखा। जब तक जीवन में भगवान का चरित्र नहीं होगा तब तक जीवन में सुख और शांति कभी नहीं मिल सकती है। चाहे कुछ जोड़ लो, चाहे जितना कोई धनवान हो जाए।